भगवान श्री महाकालेश्वर कार्तिक व अगहन मास में भी भक्तों को दर्शन देने के लिए नगर भ्रमण पर निकलेंगे। इसमें कार्तिक मास की तीसरी सवारी आज निकलेगी। संध्या चार बजे पूजन अर्चन के बाद सवारी नगर भ्रमण करते हुए शिप्रा तट पहुंचेगी। यहां से पूजन के बाद पारंपरिक मार्ग से वापस मंदिर आएगी। श्री महाकालेश्वर मंदिर से श्रावण मास के बाद कार्तिक अगहन मास में भी भगवान महाकालेश्वर नगर भ्रमण पर निकलते हैं। राजा महाकाल चांदी की पालकी में सवार होकर प्रजा का हाल जानने निकलते हैं। इसी क्रम में कार्तिक अगहन मास में भी प्रति सोमवार को मंदिर की आंगन से भगवान महाकाल की चार सवारी निकलती है। इस बार कार्तिक मास में तीसरी सवारी चौदह नवंबर को निकलेगी। श्री महाकालेश्वर मंदिर की सभा मंडप में भगवान महाकाल की मुखौटे का पूजन किया जाएगा। इसके बाद सवारी नगर भ्रमण के लिए रवाना होगी। बाबा महाकाल की सवारी मंदिर से प्रारंभ होकर गुदरी चौराहा, बख्शी बाजार, कहारवाड़ी होकर रामघाट पहुंचेगी। यहां पर भगवान का पूजन अभिषेक के बाद रामघाट से गनगौर दरवाजा, मोड़ की धर्मशाला, कार्तिक चौक, खाते का मंदिर, ढाबा रोड, छतरी चौक, गोपाल मंदिर, पटनी बाजार, गुदरी बाजार होकर शाम को करीब साढ़े छह बजे संध्या आरती के पहले वापस मंदिर लौटेगी।